किसी minecraft के यूनिवर्स में एक टोनी नाम का लड़का रहता था। उस यूनिवर्स में उसकी जिंदगी काफी अच्छे से बीत रही थी, लेकिन अचानक से एक दिन उसका सिर दुखने लगता और उसे अजीबोगरीब तस्वीरें दिखने लगती है। पर उन तस्वीरों में एक तस्वीर बार बार उसके सामने आ रही थी, जो कि थी नेदर पोर्टल। इस रहस्य को सुलझाने के लिए टोनी अगले ही दिन नेदर पोर्टल ढूंढने के लिए निकल जाता है और जैसे ही उसे नेदर पोर्टल मिल जाता है वो उसके अंदर चला जाता है।
जैसे ही मैं पोर्टल के उस पार निकला तो मैं एक अजीब से रूम में पहुंच गया। वो रूम काफी सस्पिशियस था, लेकिन फिर भी मैंने एक दो बार यहाँ वहाँ देखा तभी मुझे एक लाइट या टॉर्च जैसा कुछ दिखा जिसके ऊपर लीवर लगा हुआ था। और मैंने जब उस लीवर को बंद चालू किया तो लाइट बंद चालू होने लगी। और वैसे ही मेरी नज़र एक साइन बोर्ड पर गई जिस पर लिखा था, ये 100 रातों की परीक्षा है जिसे तुम्हें पार करनी होगी और आखिरी रात को तुम्हें तुम्हारे सभी सवालों के जवाब मिल जाएंगे। इसका मतलब है कि मुझे इस वर्ल्ड में 100 रातें बितानी पड़ेगी। ये पढ़ने के बाद मेरी नज़र लेफ्ट साइड में रखे चेस्ट पर गई जिसके बाजू में साइन बोर्ड पर लिखा था स्टार्टर पैक, यानी कि इस चेस्ट में मुझे इस वर्ल्ड में सर्वाइव करने के लिए स्टार्टर पैक दिया गया है जिसमें कुछ सामान रहेंगे। ऐसा समझ के जब मैंने उस चेस्ट को खोला तो मुझे उस चेस्ट के अंदर काफी अजीबोगरीब वेपन्स मिले जिसमें कि बूमरैंग, थ्रोइंग एक्स और एक बड़ी सी कोई तो तलवार मौजूद थी जिसे मैंने कभी नहीं देखा था। उसमें कुछ हेलमेट्स और शील्ड के साथ बेड भी दिया था, लेकिन सबसे खास बात उसमें थी वो थी टोटम। जैसे ही मैंने उस टोटम को अपने हाथ में लिया वैसे ही वो टोटम बात करने लगा।
हेलो।
ये कौन बोला?
अरे मैं इधर तुम्हारे सामने ही हूँ मैं।
कहा
अरे अरे तुम्हारे हाथ में देखो।
कहा हाथ में? अभी ये क्या है?
अरे फेंक क्यों दिया मुझे?
अच्छा तुम बात कर रहे हो, कौन हो तुम?
मैं टोटम हूँ।
हाँ वो तो मुझे दिख ही रहा है, लेकिन तुम बात कैसे कर पा रहे हो?
हाँ, मैं टोटम में फंसी एक आत्मा हूँ जिसे विच ने 1500 साल पहले इस टोटम में कैद कर रखा है।
अरे कौन सी विच, कहाँ की विच, और ये सब कैसे हुआ? टोटम से कुछ देर बात करने के बाद मुझे पता चला कि वो भी एक विलेजर था जिसे एक विच ने इस टोटम में कैद करके रखा है। और उसकी बातों से यह भी पता चला कि ये पूरा वर्ल्ड वेस्टलैंड हो चुका है और सारे लोग यानी कि विलेजर्स और हॉर्सेस zombie में कन्वर्ट हो चुके हैं। और उसके हिसाब से इस वर्ल्ड में एक भी कोई ऐसा व्यक्ति मौजूद नहीं है जो कि नॉर्मल या लिविंग बीइंग हो। तो अब ये तो उसका कहना था, तो चलो ऊपर जाकर एक्चुअली में देखते हैं कि ये वर्ल्ड कैसा है।
और जब मैं खुद ऊपर गया तो मुझे मीलों दूर फैला हुआ वेस्टलैंड और रेगिस्तान ही दिखा।
ये पूरा।
ये क्या, यहाँ पर तो मुझे दूर दूर तक कुछ नहीं दिख रहा है। और ये अजीबोगरीब वेपन कौन से, ये पहले तो हुआ नहीं करते थे, ये काफी पावरफुल लग रहे हैं। इससे मुझे एक बात तो पता चल गई कि भाई इस वर्ल्ड में सरवाइव कर पाना कोई बच्चों का खेल नहीं है। थोड़ी देर यहाँ वहाँ घूम के मैंने पूरे एरिया को स्काउट कर लिया और देखा कोई ट्री या कोई लिविंग ऑर्गेनिज्म वहाँ है या नहीं जिससे मुझे खाने पीने के लिए मदद हो, लेकिन अनफॉर्चुनेटली मुझे कुछ भी नहीं मिल पाया। तो जैसे हर कोई आदर्श minecraft प्लेयर जब नए वर्ल्ड में आता है तो वो एक ही काम करता है, और मैंने भी सबसे पहले वही काम किया और वो था पेड़ काटना। तो मैं फटाफट से पेड़ काटने लग गया और पूरे वुड को ले लिया। भले कि यहाँ पर ग्रीनरी नहीं थी लेकिन पेड़ जरूर मौजूद थे। यदि वुड नहीं होता तो मुझे नहीं पता कि हमारा क्या हो पाता। तो मैंने फटाफट से सारे पेड़ ब्लॉक्स को काट कर उसका एक क्राफ्टिंग टेबल बना लिया। क्राफ्टिंग टेबल बनने के बाद मैं जल्दी से फार्मिंग इक्विपमेंट बनाने लगा और मुझे ये बात पता ही नहीं चली कि कब वो दिन से रात हो गई। और जैसे ही मैंने पीछे मुड़कर देखा, रात कब हो गई?
और भागो जल्दी यहाँ से भागो, अपने बेस में चलो।
बेस कहां पर है मेरा? दिख गया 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 दिख गया।
बेस सामने चलो, सीधा सीधा भागो।
अबे नहीं, ये मार रहे।
जल्दी अंदर जाओ, जल्दी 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 भागो यार,
नहीं, मैं मर रहा हूं।
इनसे दूर भागो।
मुझे कैसे भी करके,
अगर तुम इस दुनिया में मर गए तो तुम मेरी तरह टोटम में कैद हो जाओगे।
क्या बात कर रहे हो? मतलब मैं बिल्कुल भी मर नहीं सकता, मुझे जल्द से जल्द यहां से जाना पड़ेगा। और ये ज़ॉम्बीज़ कब इतना तेजी से कैसे आ गए? ओ my God, बच गए। नहीं नहीं, मुझे पहले
जल्दी ऊपर कुछ लगा दो।
पैक करना पड़ेगा। तो मेरे सामने एकदम से ज़ॉम्बीज़ आने लगे और फिर चारों तरफ मैं ज़ॉम्बीज़ से ही घिर गया।
ओह, बच गए हम।
कैसे वैसे करके मैं अपने बेस में वापस से घुस पाया। मुझे तो ऐसे ही लग रहा था कि मेरा पहले ही रात को मर्डर हो जाता, 100 रात तो दूर की ही बात थी। अरे यार, मैं सो भी नहीं पा रहा हूँ। और जब मैं सोने को गया तो वहां पे लिख के आ रहा था कि you may not rest now, there are monsters nearby. मतलब ये मॉन्स्टर्स की वजह से मैं सो भी नहीं पा रहा था। तो मुझे पूरी रात वैसे ही उस सेफ हाउस में जग के बितानी पड़ी। और अगले दिन सुबह को जब मैं बाहर आया तो मैं ज़ॉम्बीज़ के गिरे हुए रॉटन फ्लेश और एक्सपी को उठाने लग गया। और इस पॉइंट पर मुझे एक बात तो पता चल गई थी कि मुझे बेसिक सामानों की काफ़ी सख्त ज़रूरत है। ज़ॉम्बीज़ का सारा सामान उठाने के बाद मैं इस वर्ल्ड में बेसिक सामान ढूंढने के लिए, एक्सप्लोर करने के लिए निकल पड़ा।
कुछ देर एक्सप्लोर करने के बाद मुझे दूरी पर एक पत्थर की टूटी हुई इमारत दिखाई दी। पहले तो मैं काफी नर्वस था कि यहाँ से कोई zombie ना निकल आ जाए बाहर, क्योंकि मेरे पास अभी कोई भी चीज़ नहीं थी उससे प्रोटेक्ट करने के लिए सिवाय हमारे बेसिक वेपन्स के। और लकीली उस घर में कोई भी zombie मौजूद नहीं था और ना ही कोई क्रीपर मौजूद था। और जैसे ही मैं उस घर के ऊपर चढ़ने लगा तो मुझे वहां पर एक चेस्ट दिखाई दिया और उस चेस्ट के अंदर मौजूद थी सबसे मेन चीज,
चलो देखते हैं इसमें क्या है।
जो कि है सीड्स, जिससे हम फार्मिंग करके वीट बना सकते हैं और ब्रेड बना सकते हैं। मुझे तो लगता है कि मैं काफी लकी हूँ जो मुझे पहले ही दिन सीड्स मिल गए, वरना मुझे पता नहीं था कि मैं खाने के लिए क्या यूज करता। आखिर में मैं रॉटन फ्लेश कितने दिनों तक खाता। मैंने फटाफट से वो सारा सामान अपने इन्वेंट्री के अंदर रख दिया और चेस्ट को भी तोड़कर ले लिया। और फिर उस चेस्ट को लेकर मैं वापस से अपने सीक्रेट बेस पर आ गया। लेकिन सच कहूँ तो मुझे सीक्रेट बेस ढूंढने में काफी दिक्कत हुई, इसलिए उसे स्टैंड आउट करने के लिए मैंने एक डर्ट का बड़ा सा पिलर बनाया, जिसकी वजह से मुझे दूर से ही अपना सेफ हाउस दिख जाए। जब तक मेरा पिलर बनाना खत्म हो ही रहा था तभी रात होने लगी और ज़ॉम्बीज वहां पर आने लगे।
अभी ये क्या zombie कहाँ से आने लग गए?
और as any responsible Minecraft player मैंने अपने नए वेपन ट्राई आउट करना शुरू कर दिए। सबसे पहले मैंने ट्राई आउट किया बूमरैंग, जो कि काफी अच्छा काम कर रहा था लॉन्ग रेंज वेपन के तौर पर। और फिर उसके बाद मैंने ट्राई आउट की थ्रोइंग एक्स, जो कि वन टाइम यूज है, लेकिन ऐसे नहीं कि हम उसे वापस ले नहीं सकते। थ्रो करने के बाद वो काफ़ी अच्छा खासा डैमेज देती है और बस हमें वापस उसे जाकर लेना पड़ता है। रात काफ़ी ज़्यादा होने लगी थी, इसलिए मैं जल्दी से नीचे जाके उस zombie को मार देता हूँ और सेफ हाइड आउट में चला जाता हूँ। और फिर सारा सामान सेफ हाउस के चेस्ट में डालने के बाद मैं उस रात के लिए सो जाता हूँ। और जैसे ही अगली सुबह होती है वैसे ही मैं बिना टाइम वेस्ट किए फार्मिंग के लिए लग जाता हूँ, क्योंकि फार्मिंग की इक्विपमेंट्स तो मैंने पहले ही बना लिए थे।
17।
और मैं फार्मिंग में इतना बिजी था कि मेरा ध्यान ही नहीं गया कि पीछे से कुछ ज़ॉम्बीज मेरे ऊपर अटैक करने आ गए।
मुझे आवाज आ रहा है zombie का, नहीं कहाँ से आ गए?
अरे
<laughs> अरे बाप, हमें फेंस की बहुत जरूरत है। हमें सबसे पहले फेंस ही बना लेना चाहिए था।
इस zombie के पास गोल्डन आर्मर है।
कुछ ड्रॉप तो नहीं किया वो।
उन दो ज़ॉम्बीज को खत्म करने के बाद मैं वापस से अपने फार्मिंग पे लग जाता हूँ। लेकिन अब मुझे एक बात ऑब्वियसली पता चल गई थी कि मैं अपने सेफ हाउस के बाहर बिल्कुल भी सेफ नहीं हूँ। तो मुझे पूरे अपने सेफ हाउस के चारों ओर, मेरा फार्म इंक्लूडेड, पूरे चारों बाजू में फेंस लगाने थे। तो इसलिए मैंने जो भी वुड कलेक्ट किया था मैंने उसे वुडन प्लैंक बनाए और उन वुडन प्लैंक की मदद से मैंने फेंस बना लिए। और फिर अगले 2 दिनों के लिए मैं अपने चारों तरफ फेंस ही लगा रहा था। और जब मैं आखिरी बचे हुए कुछ ज़ॉम्बीज को मार रहा था तभी मुझे लेफ्ट साइड में एक मैसेज आता है, blood moon is rising.
Blood moon क्या होता है?
तो अब मुझे पता नहीं था कि ये ब्लड मून होता क्या है, और मुझे ये बात पता चलने में कुछ ज़्यादा समय नहीं लगा, क्योंकि जैसे ही रात हो गई वैसे ही मून का कलर रेड हो गया और चारों तरफ से लाखों करोड़ों ज़ॉम्बीज मेरे तरफ आने लगे।
बाप रे, इन्होंने तो चारों तरफ से मुझे घेर लिया है। मेरा गेम ही पूरा लैग होने लग गया, मुझे जल्दी जाके सोना पड़ेगा। चल भाई अंदर।
अगर मैंने ये फेंस नहीं बनाई होती तो ये ज़ॉम्बीज मेरे घर के अंदर यानी कि सेफ हाउस के अंदर घुसकर मुझे मार देते, क्योंकि रेड मून के दिन ये ज़ॉम्बीज डबल पावरफुल हो जाते हैं और ये नॉर्मल चीज़ों को तोड़ने लगते हैं, जैसे कि डोर, जो कि मेरे सेफ हाउस को था भी नहीं, यानी कि मैं तो मतलब मेरा तो राम नाम सत्य था उस रात को। लेकिन अच्छा हुआ कि मैंने वो फेंस बना ली बराबर रेड मून के पहले। उसके बाद मैं वापस से सेफ हाउस के अंदर चला गया और बेड पर सोने की कोशिश की, लेकिन यह बात मुझे पता नहीं थी कि रेड मून की रात को आप सो नहीं सकते। तो फिर मैंने वो भी पूरी रात वैसे ही बेड के ऊपर जग कर निकाल दी। उसके अगले ही दिन मैंने जल्दी से पिकैक्स बना ली और माइनिंग करने के लिए लग गया कि मैं बनाने वाला था एक काफ़ी बढ़िया zombie ट्रैप, जिसकी मदद से मैं उन्हें काफ़ी अच्छे से मार कर उनके सामान और एक्सपी ले पाऊँ। लेकिन उसे बनाने के लिए मुझे स्टोन की काफ़ी ज़रूरत थी, तो मैं फटाक से नीचे चला गया और माइन करना शुरू कर दिया। लेकिन ये zombie ट्रैप घर से थोड़ा दूर था, इसीलिए मैं उस तक पहुंचने के लिए एक अंडरग्राउंड पैसेज वे बना रहा था।
अभी ये क्या, अभी सामने कहाँ से आ गए? मैं फेंक नहीं पा रहा। अरे मेरा गया, अरे मेरा ये गया। भैया इससे मारता हूँ मैं।
नहीं नहीं, थ्रोइंग एक्स से मत मार।
अरे मुझे क्यों लगा वापस से? अच्छा कम जगह में मैं उसे मार नहीं सकता शायद से, थ्रोइंग एस से। सामने आ गए सीधा। कहाँ है मेरा?
उन ज़ॉम्बीज़ को मारने के बाद हमारे अगले 5 से 6 दिन माइनिंग करने में और उस ट्रैप को बनाने में ही गए। उसके बाद कुछ और दिन हमने उसे टेस्ट किया और फिर उससे काफ़ी सारा एक्सपी और अलग अलग आर्मर और इक्विपमेंट ज़ॉम्बीज़ से गैदर किए।
आ जाओ आ जाओ, आ गए। वाह वाह वाह, एकदम इन्हें यहीं से मार लेते हैं हम लोग। वैसे हमारा ये तो काफी अच्छे से, अबे
अरे
इनके अंदर वो बच्चा है या कोई तो है जो मुझे मार रहा है, पता है? तो मुझे खाना खाने दो, मुझे खाना खाने दो, मैं मर जाऊंगा। सो गाइस अभी यहाँ पर बहुत सारे जन आ गए और मैंने नीचे के ये सारी चीज़ें निकाल दी है, तो अब थोड़ा इजी जा रहा है मुझे, मतलब उनके फटके इतने अच्छे से नहीं लग पा रहे। लेकिन दिक्कत ये है कि ये तलवार ऊपर तक जा ही नहीं रही है इन्हें मारने के लिए। चलो अभी इनको ही मार के कुछ ले लेते हैं, इनसे अच्छे आयरन इंगट मिल जाएंगे शायद से।
सो गाइस हमने अभी तक वैसे 3 स्वॉर्ड बना दिए इन्हें मार मार के, इन्हें मार के, और एक और बड़ा चेंजेस किया। पहले मुझे भागने दो, इनसे बच लेने दो। मुझे वो स्वॉर्ड लेनी चाहिए क्योंकि इसकी पावर ज़्यादा है। चल भाई तो अब दूर से मर। और भाई एकदम खतरनाक है, एकदम पावरफुल है। हमें बस डायमंड मिल जाए तो हम लोग इस डायमंड की ये स्वॉर्ड बना सकते हैं। पता है आपको हमारे वीट बड़े क्यों नहीं हो रहे क्या पता, वीट बड़े लेने होने में बहुत टाइम ले रहे। और एक दूसरा चेंज किया है वो ये है कि हमने इस पूरे इंक्लोजर को बड़ा कर दिया है। अब ज़ॉम्बीज ना तो ऊपर आ सकते हैं, लेकिन हम लोग ऊपर से मार सकते हैं उन्हें। अरे हाँ, मुझे ये ट्री भी लगाना था। भाई मर जाओ तुम दोनों, इसी काम के कुछ अच्छा सामान देना बस मरने के ऊपर। अरे ये कुछ तो फेंका ना ये। अरे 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 नहीं नहीं, आधा हार्ट है, आधा हार्ट है, इतना रिस्क नहीं ले सकता मैं। तो मेरे को खाना खा लेने दो।
कुछ और दिनों तक ऐसे ही ज़ॉम्बीज़ को मारने के बाद हमने नोटिस किया कि हमारा फार्म तो बड़ा ही नहीं हो पा रहा है, क्योंकि उसके आजू बाजू पानी ही नहीं था। तो इसलिए पानी ढूंढना हमारा सबसे पहला और इम्पोर्टेंट प्रायोरिटाइज टास्क बन गया। तो इसलिए हम पानी ढूंढने के लिए निकल पड़े।
अरे वाह, पानी मिल गया। ये क्या चीज़ है? ओ ये बर्फ है। रुको पहले पानी लेते हैं। हम लोग को पहले जाके अपने यहाँ पे पानी का इन्फिनाइट वाटर सोर्स बनाना पड़ेगा।
और लकीली कुछ दूरी पर रेगिस्तान में भागने के बाद हमें पानी मिल ही गया, लेकिन एक्चुअल में वो बर्फ होने ही वाला था, उससे पहले हमने बर्फ तोड़ के उस पानी को ले लिया। और फिर उस पानी को ले जाकर हमने अपने बेस में इन्फिनाइट वाटर सोर्स बना दिया और फार्म के चारों ओर पानी फैला दिया। I mean फैला नहीं दिया, सिस्टमेटिक वे में डाल दिया।
ओ क्या पानी।
अरे मैं पानी तो लेके आ गया और यहाँ पे पानी बना, लेकिन बार बार पता नहीं क्यों ये बर्फ बन रहा है। शायद यहाँ पे इतनी ठंडी इतनी है। इसे भी तोड़ देते फटाफट से। देखो अभी अपने क्रॉप्स कैसे फटाफट से बढ़ने लगे। चलो अच्छा, अभी पानी का इंतजाम हो गया। अभी हमें चाहिए कुछ अच्छा खासा लावा। हमें चाहिए।
पानी मिलने के बाद हम अगले ही दिन लावा ढूंढने के लिए निकल पड़े।
ये वो सामने क्या दिख रहा है? ये वाइट वाइट चीज क्या है? ये किसने रखा है? ये मैंने रखा है शायद से। नहीं, मैं तो यहाँ पे कभी आया ही नहीं था। ये किसने बनाया है? ये क्या चीज है?
लेकिन उस दिन वहां पर हमें लावा तो मिला नहीं, लेकिन एक व्हाइट वुल से बना हुआ स्ट्रक्चर दिखाई दिया।
हाँ यहाँ पर क्या है? ये स्टोन है, हमें स्टोन तो चाहिए वैसे भी। एक काम करते हैं, हम लोग स्टोन की पिकैक्स बना लेते हैं। यहाँ पे क्या है? ये कौन सी चीज है?
ये क्या है?
वाइट वूल है ये, इससे हम लोग बेड वेड बना सकते हैं।
क्या है ये?
फिलहाल के लिए ले लेते सारा। ये एक मिनट, ये क्या है? इसको आते हैं हम लोग इसमें बाहर।
अरे अरे तो कोई घर लग रहा है।
क्या है अंदर, क्या है? मुझे दिख तो नहीं रहा है, दरवाजा भी नहीं दिख रहा है।
अरे यार दरवाजा नहीं है कहीं। इसे तोड़ने के लिए अपने को पिकेक्स लगेगा, पिकेक्स बना लेते हैं उधर।
ये पहले पिकैक्स बना लेते हैं। एक यहाँ पे टेबल था, वहां से हम लोग पिकैक्स बना लेते हैं। सो भाई हमारे पास आयरन इंगट था, अच्छा हुआ, और ज़ॉम्बीज़ को मारने के बाद सीधा आयरन का पिकैक्स बना लिया। और मुझे लगता नहीं ये वुडन पिकैक्स इतने जल्दी से टूटेगा। अरे वाह वाह, क्या क्या फटाफट टूट रहा है। अरे स्टोन भी ले ही लेते हैं, हमें स्टोन की ज़रूरत है वैसे भी। अंदर कुछ खास तो है नहीं। चलो स्टोन तोड़, ये वाला स्टोन चाहिए हमें।
स्टोन ले लेते हैं हम।
ये वाला काफ़ी अच्छा दिख रहा है, हम लोग इससे अपना ये बाजू वाला सजा सकते हैं। तो ऐसे ले लेते हैं, ये वाला सारा स्टोन ले लेते हैं।
हाँ।
अरे ये क्या हो गया
अरे
अभी? ये अंदर कैसे गिर गया हम लोग? यहाँ पे सीक्रेट चेस्ट रखा हुआ है। रुको एक मिनट। अरे बाप रे भाई, एकदम खतरनाक डायमंड से डायमंड है ये।
अरे लॉटरी लग गया।
क्या गोल्डन एप्पल है? ये कौन सा शील्ड है? मैं पहली बार देख रहा हूँ। क्रूड वुडन शील्ड। भाई क्या मुझे पहले ले लेते हैं हम लोग सब, पता नहीं कुछ उन्होंने कर कर रखा रहेगा शायद, या नीचे नीचे गिर जाएगा और कुछ। ये भी ले लेते हैं हम लोग, सब ले लो, सब ले लो। भाई ये क्या खतरनाक शील्ड है, सेक्सी लग रहा है एकदम। देखो क्या सेक्सी लग रहा है मैं भागते हुए भी। एक मिनट, ये सलवार ले लेता हूँ। ओ भाई साहब क्या सेक्सी लग रहा हूँ मैं। अब तो शायद हम लोग ज़ॉम्बीज को भी काफी आसानी से रोक लाएंगे। ज्यादा ही मैं कुछ ज्यादा ही हो गया, मैं एक्साइटेड हो गया। वैसे ये है क्या ये चीज? ये नॉर्मल केव ही है और मुझे वहां पे अंदर जाने में बिल्कुल दिलचस्पी नहीं है कि मुझे पता है। नहीं नहीं नहीं, भागो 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 भागो, मुझे पता ही था यहाँ पे। नहीं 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 नहीं, मारना मत प्लीज, मारना मत, मारना मत, मारना मत, भागो भागो भागो। मुझे लगा ही था मुझे अभी इतना अच्छा सा। कितने हैं ये लोग? कितने सारे जन कैसे आ गए? और स्केलेटन कब से पहनने लगे? स्केलेटन आर्मर कब से पहनने लगे? ये क्या हो गया?
स्केलेटन्स के बाद अच्छे अच्छे बूट्स भी आ गए। नहीं नहीं, मुझे बिल्कुल पंगा नहीं लेना इनसे।
बाद में सारी लूट लेने के बाद और अपनी जान उन केवमैन से बचाने के बाद मैं कैसे वैसे अपने बेस पर वापस आया। लेकिन जब मैं वाटर लेने के लिए फार्म के नजदीक गया तो मैंने देखा कि मैंने जितना भी वाटर लाया था वो पूरा फ्रीज होकर आइस बन चुका है, जिसके कारण मेरे फार्म वापस से ग्रो होना बंद हो गए।
हो गया क्या? अरे मेरा पूरा क्या है यार। चलो कम से कम मेरे प्लांट्स तो ग्रो हो रहे। अंदर जा, मेरे को सीड लगाने दे वापस से। ये अंदर कैसे आ गया? ये हर रोज पावरफुल होते जा रहे हैं क्या भाई? अंदर कैसे आ गया था ये?
हाँ। अरे को ये आजू बाजू से है ना।
अरे वापस आ गया, कहाँ से आ रहे हैं?
वो है ना वो कहाँ से देख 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 वो वाला।
अरे वो कूद रहे ऊपर से,
हाँ, कैसे मालूम है क्या?
कैसे?
वो साइड साइड का वो हटा दे, वो निकाल दे। बता दे तेरे को पहले
अरे नहीं, ये तो मेरे फार्म के ऊपर से भाग रहे हैं। नहीं नहीं नहीं,
और जब मैं अगले दिन वापस से अपने सीक्रेट सेफ हाउस से ऊपर आया तो मैंने देखा कुछ ज़ॉम्बीज़ ऑलरेडी अंदर घुस चुके थे। इतना ही नहीं, मैंने उनसे बचने के लिए अपने फेंस को डबल भी कर दिया था, लेकिन क्या पता ये zombie यहाँ पर कैसे आ गया। इसलिए अब मुझे एक बात तो समझ में आने ही लगी थी कि ये फेंस मुझे ज़्यादा दिनों के लिए जिंदा नहीं रख सकते, तो इसलिए मुझे जल्द से जल्द नए ट्रैप बनाना पड़ेगा जिससे कि मैं अपने सेफ हाउस में सेफ रह सकूं। इसलिए उसी दिन मैंने अपने बेस के चारों तरफ 2x2 का गड्ढा खोदा।
पूरा ये दो बार तो कर लिया, ये दोनों ऊपर कर दिया ताकि कोई भी हमें मार ना पाए। ये मार पाएगा हमें? नहीं, मार तो पाएगा नहीं। लेकिन उसके साथ साथ हमने और भी कुछ किया है, वो भी दिखाता हूँ मैं। पहले ये मैं ले लूँ। ये अच्छे खासे हमारी फसल बड़ी हो रही है और ये पानी फ्रीज हो जा रहा है बार बार, पता नहीं क्यों। लेकिन मैंने एक चेंजेस किया है और वो नहीं गया, मैं गया। हाँ पहले तोड़ दो इसमें। मैंने एक काम किया है, मैंने पूरे साइड से ऐसे खोद के रखा है ताकि कोई भी ज़ॉम्बीज नज़दीक ही ना आ पाए। अब मुझे एक काम करना है, रुक जाइए, ये किसने डाल दिया? अब मुझे एक काम करना है, इस चारों जगह पर, पूरे सभी जगहों पर लावा डालना है। तो लावा के लिए मैं जब माइनिंग कर रहा था यहाँ पर बाजू में, पहले एक लावा डाल देते यहाँ पे, तो भाई नीचे चला जा, नहीं रोक रोक। हाँ तो रात होने वाली है, लेकिन मैं आपको एक चीज़ दिखा देता हूँ, मुझे काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ मिली है। कहाँ पर थी? यहाँ पर थी। देखो यहाँ से हमें लावा भरना है और वहाँ पे जाके डालना है। ये यहाँ पर गया, रात होने वाली है वैसे, ये शायद काम हमें कल करना पड़ेगा। हम लोग जाते हैं जल्दी जल्दी से। नहीं नहीं नहीं, ये क्या हो रहा है? नहीं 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 नहीं।
और जब मैंने उस लावा को अपने बेस के सराउंडिंग में बनाए हुए गड्ढे में डाला तो मेरी फेंस जलने लग गई। मैं इतना पागल था कि मुझे पता ही नहीं था कि यह फेंस लकड़ी से बनी हुई है और अगर मैं लावा उसके नज़दीक डालूंगा तो ये सारी जल जाएगी।
पानी में कूद जा, पानी में कूद जा, तू कहाँ पानी में कूद जा।
अरे यार नहीं नहीं, ये तो सारा जल जाएगा। और मैंने इतना मेहनत से बनाया था, लेकिन कोई बात नहीं गाइस, मेरा काम आखिर में पूरा हो चुका है। एक मिनट, ये यहाँ पर हो गया और ये अभी पूरा जल ही जाएगा, मुझे पता था। मेरी सारी मेहनत चली गई और ये पानी बार बार फ्रीज हो रहा है, ये मुझे बार बार तोड़ते रहना पड़ रहा है, लेकिन कोई बात नहीं। लेकिन मैंने काफ़ी सीक्रेट चीज़ बनाई है, ये देखो, ज़ॉम्बीज अंदर आ ही नहीं सकते। कहाँ से आएंगे? हमारा वुडन ब्लॉक जल रहा है लेकिन वो अंदर आ ही नहीं पाएंगे, देखो।
लेकिन फिर भी पूरी फेंस जल जाने के बाद भी मैंने अगले दिन उस पूरे गड्ढे को लावा से भर दिया। लेकिन एक प्रॉब्लम अभी भी थी, जो कि है वाटर फ्रीजिंग की। वाटर बार बार फ्रीज हो रहा था, इसलिए मुझे जल्द से जल्द कुछ हीटिंग सोर्स लाना था और मैं लावा को अपने प्लांट्स के बीच में रख नहीं सकता था। तो मैंने देखा कि दूर कुछ नेदर रैक जल रहे हैं और नेदर रैक एक ऐसा स्टोन होता है जो कंटिन्यू जलता रहता है और ये अपनी फायर को बाजू में स्प्रेड भी नहीं करता। तो मैंने सोचा ये सही प्लान रहेगा और मैं फटाक से गया और नज़दीक के सारे नेदर रैक्स को कलेक्ट करके वापस अपने बेस में लेकर आया और अपने बेस में लाकर इस नेदरैक को अपने फार्म में और आजू बाजू में सब जगह पर फैलाकर इग्नाइट कर दिया और देखते देखते पूरा पानी वापस से लिक्विड में कन्वर्ट हो गया।
अब तो बस तुम और मैं हो, आ जाओ। इसमें मेरा गेम बहुत हैंग होने लगा है। क्या हुआ? फट गई, फट गई। आओ आओ, अरे धक्का दे रही है तो एक दूसरे को। वाह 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 वाह, बहुत बढ़िया। जरा पीसी हैंग होने लगा है। वो लोग अंदर तो नहीं आ पाएंगे लेकिन मुझे फिर भी सोना पड़ेगा, क्योंकि मैं अगर गेम क्रैश हो जाएगा, इतने सारे जन आएंगे तो, और मैं कुछ कर नहीं पाऊंगा। ये देखो सारे जन मर रहे, सारे जन मर रहे। ओ my God, ये ऊपर, अरे क्या है ये, चलो नीचे, मुझे डर लग रहा है, मैं सोने जा रहा हूँ। ये कुछ हद से ज्यादा आ रहे, ये एक दूसरे के बॉडी के ऊपर चढ़ के आ रहे, मुझे सो जाना चाहिए।
लेकिन अभी zombie काफी समझदार हो चुके थे, वो लावा में गिरने के बजाय कूद के अंदर आने लगे। ऑब्वियसली बहुत सारे ज़ॉम्बीज तो लावा में मर जा रहे थे, लेकिन कुछ ज़ॉम्बीज zombie हॉर्स से कूद कर अंदर आ जा रहे थे।
ब्लड मून के दूसरा दिन देखो, बाहर देखो क्या क्या गंद मची पड़ी है। ये क्या है, कितने सारे जन। ब्लड मून खत्म हो गया भाई, मर जा। अरे बाप रे ये क्या, अरे नहीं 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 नहीं, ये कहां से आ गए ये बंदे, अंदर कहां से आ गया? अरे अरे रुको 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 रुको। तो गाइस पूरे टाइम माइनिंग करके हम लोगों ने भाई ये स्टोन वॉल उसी के लिए बनाई है, और ये मुझे डरा रहा है स्टोन वॉल से भी। हम लोगों ने स्टोन वॉल इसलिए बनाया ताकि वो वहां से ऊपर ना आ सके, और ये मुझे वहां से भी डरा रहे हैं। ये देखो, ये देखो कैसे कूद रहे।
तो इसलिए मैंने अगले कुछ दिन वापस से माइनिंग की और पूरे बेस को स्टोन वॉल से सराउंड कर लिया। अब मेरा बेस इतना तगड़ा बन चुका था कि अंदर कोई इंट्रूड कर ही नहीं सकता था। अगले दिन मैंने सोचा क्यों ना एक वॉच टावर बनाया जाए जिससे मैं अपने बेस की चारों ओर नजर रख पाऊं, और मैंने बिना टाइम गवाए वॉच टावर बनाना शुरू कर दिया। वॉच टावर बनने के बाद तो काफी सेक्सी लग रहा था और मैं अपने बेस के चारों ओर नजर रख पा रहा था। और बाद में मैंने कुछ समय के लिए माइनिंग की और कुछ फार्मिंग की और फिर उस रात के लिए मैं सो गया।
वैसे मैं सोच रहा हूँ कि जो वुल हम लोगों ने लाया था उससे एक नया बेड बनाए, क्योंकि हमें दूसरी जगह पर जाना पड़ेगा। अभी अभी हमारे पास सामान की कमी है अगले ट्रैप के लिए। अगला ट्रैप इससे भी बहुत खतरनाक होने वाला है। ये क्या ऐसे कैसे वेदर? अबे भाई ठंड पड़ गई, बर्फ पड़ गई पूरी।
अरे
अरे मेरे इसके ऊपर भी बर्फ पड़ गई, कुछ ज्यादा बर्फ पड़ रही है। ज़ॉम्बीज़ कहाँ गए?
ओहो, लगता है स्नो की वजह से ज़ॉम्बीज़ आ नहीं रहे यहाँ पे।
कल रात को तो सारे ज़ॉम्बीज़ आ रहे थे। वो तो अच्छी बात है कि मैंने यहाँ पर ये आग वाले ब्लॉक लगा के रखे।
जब अगले दिन मैं सेफ हाउस से बाहर निकला तो मैंने देखा कि मेरा पूरा एरिया बर्फ से ढक चुका था और काफी जोरों से बर्फ गिरने लगी थी। और मुझे अपने पुराने ट्रैप को इम्प्रूव और अपग्रेड करने के लिए चेस्ट की जरूरत थी, इसलिए मैं हिडन चेस्ट और नए सामान की खोज करने के लिए वापस से अपने बेस से दूर निकल पड़ा।
नीचे वाला छोड़ के ये अरे बाप रे, गिर जाता मैं वहां पर अभी। तो यहाँ पर दिख रहे, यहाँ पर मॉन्यूमेंट दिख रहे।
कुछ दूर जाने के बाद मुझे वापस से पहले की तरह ही एक पत्थर का घर दिखाई दिया, जो कि पहले की तरह ही टूटा हुआ था और बीच में एक पेड़ था। लेकिन इस बार मुझे पता था कि चेस्ट कहाँ पर रखी हुई है।
वाला बाकी था, फटाफट से जाते हैं इसमें।
ठंड कुछ ज्यादा ही बढ़ गई।
कुछ ज्यादा स्नो पड़ रही है और मेरी विजिबिलिटी भी कम होती जा रही है। अगर दूर से कोई ये आ जाएगा ना zombie, मेरा गेम ओवर हो जाएगा। यहाँ पे ऊपर रहता है बराबर।
हाँ।
पहले यहाँ, फिर यहाँ, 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 यहाँ और यहाँ, फिर इस पे और फिर यहाँ। क्या मस्त व्यू दिख रहा है। पर रात होने आई है क्या भाई? अरे ये क्या भाई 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 भाई, इतना सारा सामान, ये क्या चीज है?
हाँ। ये क्या है?
ये Grappling hook क्या होता है?
Diamond chest.
और मैं जल्दी से जाकर उस चेस्ट का सारा सामान लूट लेता हूँ। लेकिन इस बार मुझे चेस्ट में slime ball, diamond armour, TNT और ग्रैपलर मिला था।
हाँ, और समझ में भी आ रहा है।
और ये ग्रैपलर हुक मेरे लिए काफी नया था, जिसे मैंने पहले कभी नहीं देखा था। लेकिन वो सारा सामान लेते वक्त कब दिन की रात हो गई मुझे पता ही नहीं चला और ज़ॉम्बीज मेरा पीछा करने लगे।
अच्छा एक ही है फिर, ठीक है चलो धीरे धीरे चलते। अरे नहीं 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 नहीं, आगे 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 ये सारे आगे, भागो भागो भागो। कहाँ पर है रास्ता?
मैं कैसे वैसे करके वापस से अपने बेस में आ गया।
मुझे मरना नहीं है। ये फंस गया। ये वापस से लगा देते। भाई बहुत टाइम पर पहुंचे हम लोग। <laughs>
<laughs>
देख कितने सारे ज़ॉम्बीज़ पीछे से आ गए थे।
और टाइम पे हम लोग ने वॉल लगा दी।
हाँ वरना यहाँ पे जंप कर देते वो लोग।
और मैंने अपने नए ट्रैप को लगने वाले सारे हॉपर बना लिए। फिर उसके बाद मैंने कुछ देर के लिए
अरे वो तो चला ही गया।
ये जंप क्यों नहीं?
ग्रैपलिंग हुक चलाना सीख लिया।
<laughs>
ये ग्रैपल तो कर रहा हूँ मैं, पर मुझे वो खींच क्यों नहीं रहा है? ये मैं उड़ रहा हूँ, ये देख, ये देखा, ये देख, ये देख।
हाँ हाँ हाँ।
अरे ये घुमा रहा है मुझको।
अरे
नहीं भाई रुक जा रुक जा। अच्छा ओके ओके ओके, समझ रहा है, मुझे समझ में आ रहा है धीरे धीरे। ऐसे करो और फिर कूदो।
कैसे घूमते हुए रस्सी दिख रहा है क्या उसका, देखिए।
ये कैसे घूम रहा है ये?
<laughs>
रस्सी जैसा सेम है ये। तो घूम तो रहा है वो काफी अच्छा, पर मैं ऊपर क्यों नहीं जा पा रहा हूँ?
अरे ये क्या हो गया?
अरे अरे तू बाहर आ गया। ओह नो।
नहीं नहीं, मुझे वापस जाना है और मैंने ब्लॉक तोड़ा नहीं है, मैं वापस कैसे जाऊंगा? Oh my God.
भाई।
एक मिनट, मेरे पास आइडिया है, मेरे पास आइडिया है, मेरे पास आइडिया है। ये <laughs> आ गया मैं, आ गया मैं। Oh my God,
oh shit.
काफी डेंजर सीन था। मेरी फट गई थी, लिटरली मेरी फट गई थी, मुझे लगा मैं अब मर जाऊंगा भाई। डेंजर सीन हो गया था, बहुत डेंजर सीन हो गया था। मुझे लगा मैं उसके ऊपर से चढ़ ही नहीं पाऊंगा, लेकिन एटलीस्ट ग्रैपलर की वजह से मैं कूद गया उसके ऊपर से। तो गाइस हमारा न्यू ट्रैप हो चुका है, बस मैं इन्हें थोड़ा सा मार लूँ इन्हें। हाँ तो ये देखो, तो ये ऊपर से सारे स्टोन के स्लैब लगे हुए हैं और चारों तरफ से वाटर फ्लो हो रहा है। तो जैसे ही, और ये अंदर जो है वो डोर है, देखो गिरे हुए हैं ऑलरेडी, कुछ गिरे हुए दिख रहे हैं मुझे। तो क्या होता है जब भी रात होती है और zombie यहाँ पे ऊपर आ जाते हैं, तो एक बात मुझे करनी पड़ेगी, बस मुझे नीचे खड़ा रहना पड़ेगा। एक मिनट, ये हो जाओ, अगर मैं नीचे गिर गया तो सीधा मर जाऊंगा। तो क्या होता है जब भी zombie अंदर आता है तो यहाँ पानी के फ्लो से वो यहाँ से नीचे गिर जाता है। और अब मैं आपको नीचे का एरिया दिखाता हूँ, रुको एक मिनट, हम लोग को उसके लिए अंदर जाना होगा। ये ग्रैपलर को मैं लगा लूँ और मुझे कूदना होगा। ये इसका भी अच्छा खासा यूज़ होने लगा है ग्रैपलर का। अब जाते हैं अंदर और यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ, ये अंदर से कुछ ऐसे दिखता है। ये हमें बस इन्हें मारना होता है। जो पहले सामान हमें लेने जाना पड़ता था अंदर, उसे अब लेने जाने की ज़रूरत नहीं पड़ती। अब जो भी कुछ गिरेगा वो देखो इसके अंदर सीधा आ जाएगा। ये चेस्ट है यहाँ पर, ये सारे हॉपर कलेक्ट करते हैं और इसमें डाल देते हैं। अब हम बस रात होने का इंतज़ार करते हैं, तब तो कुछ सामान लेके आते हैं हम बाहर से जाके थोड़ा एक्सप्लोर करके आते हैं और थोड़ा दूर जाते हैं। हमें ग्लास की ज़रूरत पड़ेगी, तो उसके लिए हमें ग्लास बनाने के लिए पहले ये लाना पड़ेगा, फिर उसके बाद फर्नेस बनाना पड़ेगा। तो जो आयन हम लोगों ने पहले निकाला था, एक काम करते यहाँ पे है ना कूदने के लिए कुछ बनाते हैं। ऐसा कूदना बहुत रिस्क है, अगर मैं थोड़ा सा भी वहाँ पे अगर ये हो जाओ तो, अरे ये क्या है, नहीं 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 नहीं,
भागो।
नहीं नहीं नहीं, बहुत रिस्की छे ये काम, बहुत रिस्की छे, हमें ऊपर जानी छे। ऐसे कहाँ पर भी हम लोग <laughs> शो नहीं कर सकते शोवल से। यहाँ पर एक काम करते हैं, इससे पहले भर देते हैं और इतना सही होगा शायद से, हाँ इतना सही होगा। अब इसी का सहारा लेके हम लोग सीधा ये देखा, कुछ नहीं हुआ था हमें। और यही से फिर हम लोग ऐसा करेंगे, यही ऐसा। तो ये काम तो हो गया। चलो पहले अभी हम लोग जाते हैं सीधा ग्लास बनाने के लिए। पहले हमें बहुत सारी सैंड की ज़रूरत पड़ेगी। सैंड फटाफट फटाफट एकदम फास्ट फास्ट में निकाल लेते हैं। ये आजा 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 आजा। और हमें काफ़ी सारी कोल की भी ज़रूरत पड़ेगी, तो माइनिंग करके वो सारा कोल वोल भी सब निकाल लेंगे एकदम फटाफट, एकदम फास्ट फास्ट। गाइस अभी हमारे थोड़े वेपन तो बन गया है। ये डायमंड से प्लेटिनम वॉर हैमर बना है, जो कि दिखने में एकदम सेक्सी लग रहा है। और हम लोगों ने कुछ आयरन से हमारा पूरा ये भी बना लिया, पूरा सूट और आर्मर भी बना लिया। और ये देखो क्या सेक्सी वाला फाइट कर रहा है। नहीं मैं अंदर नहीं गिरना चाहता, बट देखो क्या सेक्सी वाला फाइट कर रहा है ये, फुल एकदम सेक्सी वाला। तो हम लोग पहले जाते हैं और कुछ सामान लेते हैं उसके अंदर से उनसे, और आ जाओ। अरे बाप रे, यहाँ पे ऑलरेडी कितने सारे जन गिरे हुए हैं, ये गिरे हुए हैं सारे।
आयरन गोलम की फौज खड़ी कर देते।
बस रॉटन फ्लेश ही कलेक्ट कर रहा है यार, बहुत घटिया है ये तो। चलो जाने दो इनसे, कुछ अभी मैं पक गया हूँ, मुझे कुछ सामान भी नहीं चाहिए इनसे, सारा तो है मेरे पास अभी फिलहाल। तो अगली सुबह तो हो चुकी है। पहले तो हम लोगों ने जो कल धीरे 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 बटा, हाँ अरे ये खुला ही रह गया क्या? स्टोन ब्लॉक कहाँ पे गया? चलो आ तो नहीं रहे। पहले हम लोग कल हम लोगों ने ये डाले थे। ये ग्रास बढ़ रही है कि नहीं? ये ग्लास आजू बाजू में फैलनी चाहिए पहले तो। देखो फैली, अब भी जस्ट फैली ना रे,
हाँ हाँ हाँ।
अब भी जस्ट मैंने देखा और अभी वो फैली वहां पे। ये भी हो गया, यहाँ पे पंपकिन भी हो गया। तो याद करना कि हमें ये भी बनाना है, आयरन गोलम भी बनाना है। सबसे पहले हम लोग ग्लास लेकर जाकर ऊपर लगा देते हैं। यहाँ पर है ना ग्लास, ठीक है चलो। ये सारी चीज़ें ग्लास से भर देते हैं क्योंकि मुझे देखने में बहुत दिक्कत हो रही है नीचे, तो ये तोड़ के सारा ग्लास का बनाना पड़ेगा हमें।
अब ये आखिरी वाला और ये लग गया। अब सही है, अब सही दिख रहा है, पूरा नीचे का भी दिख रहा है, बाजू का नहीं दिख पा रहा है, लेकिन फिर भी ठीक है। चलो स्टोन वॉल है, चलता है उतना। अब हम लोग नीचे जाते हैं, पहले ये सारा सामान उठा लेते हैं हम लोग। और अब हम लोग काम करते हैं, पहले मैं सारी यहाँ पर बीच बीच में ये वाले ब्लॉक्स लगा देता हूँ ताकि गर्मी बनी रहे। देखो कैसे बर्फ़ गिर रही है, तो पहले मैं वो लगा लेता हूँ। तो गाइस कुछ टाइम और माइनिंग करने के बाद, क्योंकि हमें आयरन गोलम के लिए कम आयरन इंगट पड़ रहा था तो इन्हें कुछ मारना पड़ा, थोड़ा सा इन्हें मारना पड़ा। वैसे इतना भी ज़्यादा नहीं था हमारे पास, थोड़ा था, लेकिन फिर भी ब्लॉक्स के लिए पूरा 9 आयरन इंगट लगता है, तो इतने नहीं थे, तो कुछ मार के हम लोगों ने ले लिया। और डायमंड भी बहुत सारे मिले हमें उन जो पहले डायमंड्स थे उनमें से, और माइनिंग के बाद कुछ डायमंड मिले, उनसे हम लोग ने आर्मर बना लिया। अरे ये फुल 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 भी मिले मुझे, फुल कब मिले? चलो फुल भी लगा देते हैं यहाँ पर, यहाँ पे लग जाएगा, लग गया। और एक है, एक लगा देते हैं यहाँ पर। चलो अब हमें करना है, बनाना है हमें ये चीज़, आयरन गोलम बनाना है। तो उसके लिए पहले यहाँ पर बनाते हैं, ये एक, यहाँ, यहाँ और यहाँ, और ये हो गया, और ये डाल दिया, ये बन गया। अब हमारी डबल सेफ्टी के लिए ये भी हो गया, आयरन गोलम भी हो गया। मुझे लगता है थोड़ा और आयरन कलेक्ट करते हैं और 2-3 आयरन गोलम ऐसे बाजू में भी लगा दे। नहीं वो तो नीचे गिर जाएंगे शायद से, वो बहुत बुद्धू है, वो इसमें गिर जाएंगे। अंदर ही ठीक है, और एक अंदर बना लूंगा मैं बाद में, थोड़ा और आयरन गैदर करने के बाद। चलो जाते हैं और वहाँ पे कर ही लेते हैं, कोई बात नहीं है। अभी हमारा जो अगला ट्रैप होने वाला है वो काफ़ी सेक्सी होने वाला है। अरे हाँ, हम लोग रात में इनके ऊपर बैठ सकते हैं ना, इन हॉर्सेस के ऊपर।
हाँ रात में वही देखते हैं, चल रात में बैठ के उन पे।
तो मुझे रिस्की लग रहा है बहुत कि यहाँ पर इतने सारे ज़ॉम्बीज़ हैं ना, कि मैं ऊपर वाले ज़ॉम्बी को मार के, चलो यहीं से ऊपर वाले को मारने की ट्राई करता हूँ। और मर जा भाई, कितना टैग लेगा।
और एक फटका, एक फटका और। अरे अरे, मर क्यों नहीं रहा है?
अबे ये यहाँ पे कैसे कूद रहे?
अरे बाप रे।
वो इतना क्यों डैमेज ले रहा है, मर क्यों नहीं रहा है? मर गया मर गया।
ये कूद रहा है तेरे बाजू में, बाजू में कूद रहा है।
अरे दूसरा बैठ गया उसके ऊपर जाके। अरे यार इतने मेहनत से मैंने उनको, अबे ये क्यों कूद रहे? अरे ये ज़ॉम्बीज होशियार हो रहे हैं, ये देखो
दिन ब दिन पावर बढ़ते जा रहे हो।
यहाँ पे कैसे वो कूद पा रहे हैं। सो गाइस मैं कैसे वैसे बैठ पाया हूँ इस पे, लेकिन दिन में मैं बैठ नहीं पाऊंगा क्योंकि दिन में ये घोड़े मर जाते हैं। थोड़ा एक्सप्लोर करते हैं, कम से कम फास्ट में चले जाएंगे हम लोग। मैं एक गोल्डन एप्पल खा के रखता हूँ। ऐसे वो मार तो है, लेकिन सुबह होने लगी है, मुझे जल्द से जल्द दूर जाना पड़ेगा वरना zombie जलना शुरू हो जाएगा।
ये डायमंड पिकैक्स बैटल एक्स तो बहुत सेक्सी वाला मार रही है इन्हें। पर मेरा, हाँ हम लोग यहाँ पर आए थे राइट, यहाँ से लेके गए थे कुछ सामान, तो हमारा घर होना चाहिए। हाँ वहाँ पे आग जलते हुए दिख रही है, देखो हमें वहाँ पर जाना है। मैं पहले थोड़ा एप्पल खा लेता हूँ क्योंकि मेरी हेल्थ बहुत कम हो गई है। वैसे भी हमारे पास गोल्डन एप्पल बहुत सारे हैं, हम लोगों ने उन्हें पूरा यूज़ भी नहीं किया है। लेकिन जैसे जैसे दिन कम होते जा रहे हैं वैसे वैसे इनकी पावर भी बहुत बढ़ती जा रही है। तो हमें जल्द से जल्द एक नया ट्रैप इनके लिए बनाना पड़ेगा। हमारे आयरन गोलम कैसा है, ये देखो, ये देखो हरियाली फैलती जा रही है बस बाहर में। देखो एक बार बस ये बर्फ गिरना बंद हो जाएगी तो कहाँ तक फैली है। एक बार ये बर्फ गिरना बंद हो जाएगी फिर अचानक अपने आप हम ये पूरा हरियाली से भर जाएगा। I mean पहले जैसे नहीं रहेगा। पहले हमें लगाना है हुक और फिर लगानी है दौड़, और हम लोग आ गए अंदर। तीनों आयरन गोलम अच्छे से पहरेदारी करते हुए। तो गाइस दूसरी सुबह भी ऑलमोस्ट होने वाली है और हमारा बहुत सारा काम हो चुका है। ऑलमोस्ट हम लास्ट 10 दिनों से वही काम कर रहे थे और आज जाके वो पूरा हो चुका है। लेकिन अभी भी कुछ चीज़ें बाकी है, और वहाँ दूर पे मुझे रात को एक लाइट नजर आ रही थी, तो हमें जाके देखना है कि वहाँ पर है क्या चीज़। मैं अभी आपको हमारा बेस नहीं दिखाऊंगा, वो साइड में देखा, थोड़ा सा पीक दे रहा हूँ मैं, ऐसा <laughs> दिख रहा होगा तो देख लो। पर अभी हम लोग को देखेंगे नहीं, अभी हम लोग को पहले बाहर जाना पड़ेगा, थोड़ा दिख ही जाएगा, देख ही लो। ये है हम लोग ने लास्ट वाला पूरा प्लान बनाया हुआ है। तो गाइस हमारा लास्ट का प्लान तो हो ही गया। चलो वो साइड में जाते हैं और आपको दिखाई देता हूँ, अभी दिखने वाला है, क्योंकि इसके अलावा बाहर निकलने का कोई दूसरा रास्ता नहीं है हमारे पास। हर बार यहीं पे गिरता हूँ, लेकिन दिखा देता हूँ आपको। ये इस चीज को हम बोलते हैं, ये रुको पहले इनको खत्म कर लेते हैं। तो गाइस इस चीज को हम बोलते हैं मौत का कुआं। मैं कुएं में ना वो गिर जाऊं। एक मिनट, एक मिनट, मुझे ऊपर आने दो। नहीं, ये रेड स्टोन को नहीं। हम लोगों ने काफी सारा माइनिंग किया और काफी सारे अलग अलग रेड स्टोन और कॉबल स्टोन हमें निकालने पड़े। ये सारा लावा जो दिख रहा है वो वहाँ की इन्फिनाइट सोर्स से हम लोगों ने लिया है, और ग्लास तो वहीं से बनाई थी जो पहले बहुत सारी बनाई थी, तो वैसे करके बहुत सारे ग्लास बना लिए हम लोगों ने। ओवरव्यू में बताते दिए। तो ये पूरे ग्लास से भर दिया है और अंदर वाले साइड में पूरा लावा है। मैं आपको वो कितना डीप है वो दिखा देता हूँ, रुको एक मिनट। आपको ऐसे अंदाजा नहीं आएगा कि वो आखिर में कितना डीप है, और अभी आपको पता चल जाएगा। अगर कोई भी zombie उसके ऊपर से गिरता है, ये देखो यहाँ से, ये एक स्विच है जो थोड़ी देर में आपको मैं बता दूंगा, लेकिन अगर मैं भी यहाँ से गिर गया तो गया, यहाँ से बचने का कोई चांस ही नहीं है। तो ये स्विच जो है वो सामने लगी फेंस है उसको ऊपर नीचे करता है। तो अब मैं आपको वहां पे जाके बताऊंगा कि कैसे क्या होता है चीज़ें। तो वो बेसिकली ये ऐसी है। अब हम लोग नीचे जाते हैं और वो साइड में जाते हैं, ये नीचे कर देते हैं पहले, आपको वहाँ पे जाने के बाद समझ में आ जाएगा। पहले थोड़ा जल्दी आने के लिए इसका यूज़ करते हैं हम लोग। तो ये है ऐसी चीज़ें। तो ये डोर है, मेन डोर है। तो यहाँ से zombie अंदर आएगा और यहाँ से वो पानी की ओर जाएगा। और जैसे पानी की ओर जाएगा वैसे पहले मैंने सोल सैंड नीचे लगाई थी, लेकिन मुझे बाद में पता चला कि 1.12.2 वर्जन जो मैं अभी यूज कर रहा हूँ minecraft का, उसमें एक्चुअल में तो कभी सोल सैंड की वजह से हम ऊपर जा ही नहीं पाते। तो वो अपडेट बाद में आया था। और मुझे बाहर निकलना चाहिए फिलहाल के लिए। हाँ, तो ऐसे करके सारे ज़ॉम्बीज, मतलब उस टाइम पे मॉब जो होते वो अपने आप तैर कर ऊपर जा पाते, तो वो सीधा ऊपर जाएंगे और हमें ऊपर जाना पड़ेगा। हम ऑलमोस्ट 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 पहुंच गए। हाँ, तो जब ज़ॉम्बीज यहाँ से ऐसे ऊपर आएंगे तो ये जो फेंस था वो वहां से हम लोग ऊपर नीचे मतलब ये कर सकते, कंट्रोल कर सकते। तो ये ऊपर आएगा ऐसा, मतलब ज़ॉम्बीज इसके आगे नहीं आ पाएंगे। ये जो पिस्टन वगैरह दिख रहा है, वो जो स्लाइम बॉल्स हमें मिले थे ना अलग अलग चेस्ट में से, उनका यूज करके हम लोगों ने पिस्टन बनाए। तो जब यहाँ पर आएंगे तो यहाँ से आगे नहीं जा पाएंगे वो, लेकिन जब मैं वो दबाऊंगा तब मैं एक्चुअली में खड़ा रहूंगा वो साइड में, जो सामने दिख रहा है उस जगह पर खड़ा रहूंगा। तो जब एक्चुअल में ये खुलेगा तो ज़ॉम्बीज भागते हुए मुझे मारने के लिए आएंगे, और जब मुझे मारने के लिए आएंगे तो वो सीधा नीचे गिर जाएंगे। और ये लास्ट दिन है ऑलमोस्ट, मतलब मुझे लगता है अभी एक ही दिन बाकी है। तो हम लोग देखते हैं लास्ट दिन बहुत बड़ा होने वाला है, तो देखते हैं हम लोग कितने जन को मार पाते हैं। यहाँ से थोड़ा सा ऐसे ऐसे होके हम लोग यहाँ से जा सकते हैं वहां पर, पर हम लोग इतना ये नहीं लेंगे, कष्ट नहीं लेंगे, हम लोग सीधा वहीं से जाएंगे। अगर क्योंकि थोड़ा सा भी गलती हुआ तो मैं मर जाऊंगा। अब जैसे कि मैं बताता हूँ आपको, देखो ये ऊपर आ गया, अब मैं वापस से करूँ तो नीचे चला जाता है वो। ये सारी चीज़ें ऐसे बना, और ये चीज़ें बहुत खतरनाक है और ये बहुत टाइम लगा है बनाने के लिए। तो यार गाइस प्लीज एक लाइक कर दो। तो गाइस अंधेरा हो चुका है और अंधेरा होने वाला है, और अगली नाइट मतलब कल की लाइट लास्ट होने वाली है। ये क्या, वहां पे मुझे कुछ लाइट्स दिखाई दे रही है। एक मिनट एक मिनट, वहां पे जाके आते। थोड़ा अंधेरा हो गया और मुझे डर भी लग रहा है ये ज़ॉम्बीज आ जाएंगे, मुझे फास्ट फास्ट जाना पड़ेगा वहां पर। एक काम करते तेजी से जाते। ये क्या है, मुझे ऊपर कोई तो दिख रहा है।
विलेजर्स है उसमें।
तुमने तो कहा था कि यहाँ पे कोई जिंदा नहीं है।
यहाँ पे कोई भी जिंदा नहीं था मेरे सिवा।
ये विलेजर्स कहाँ से आ गए?
क्या पता लगता है ज़ॉम्बीज ने उन्हें कैद कर दिया होगा या विच ने कैद कर दिया होगा।
मुझे तो लगता है जो विच ने तुम्हें मारा था उसी ने यहाँ पे विलेजर्स को कैद करके रखा है। शायद अब वो ऊपर नहीं आ पाएंगे। मैं यहाँ एक काम करता हूँ, यहाँ से अंदर चला जाता हूँ। अरे बाबा क्या, कैसे तुम यहाँ कैसे आ गए? इसे पैक कर देते पहले। मेरे तरफ ऐसे क्यों देख रहे हैं? इनके पास क्या क्या चीज़ है? ओ भाई गोल्डन एप्पल है। चलो ये क्या चीज़ है? ब्लू फायर जार, ये क्या होता है? एक मिनट हाथ में लेके देखते हैं इसे। पी पा रहा नहीं, टट्टी है तो।
विलेजर मिलने के बाद हमने अपने प्लान को चेंज किया और जो पुराना ट्रैप था उसमें विलेजर को ले जाकर बंद कर दिया।
दरवाजा लगा देना।
वो दरवाजा खोल के आया अभी बाहर। सो गाइस ब्लड मून आ ही रहा है। देखो यहाँ से ये सन सेट हो रहा है और यहाँ से ये ब्लड मून आ रहा है। मतलब आज का दिन, आज zombie सबसे पावरफुल रहने वाले हैं, सबसे पावरफुल। तो देखते हैं हमारा प्लान कितना अच्छा हुआ। मुझे ऑलरेडी एक zombie वहां पे दिख रहा है और अभी तक zombie आना शुरू भी नहीं हुए हैं। ये पूरा गेम हैंग हो जाता है जब zombie आना शुरू हो जाते तब। क्या पता क्या होने वाला है। मैं बहुत एक्साइटेड हूँ और मुझे ये पता भी नहीं है क्या आंसर मिलेंगे। देखो आना शुरू हो गए zombies. Zombies, oh my god, oh my god, एक साथ इतने सारे जन स्पॉन हो गए। भाई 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 भाई, ये हद से ज्यादा स्पॉन हो रहा है। मैं तो अभी से लैग होने लगा हूँ, मैं अभी से लैग होने लगा हूँ। देखते हैं कितने जन आते हैं। भाई चारों साइड से ज़ॉम्बीज आ चुके। नहीं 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 नहीं, नीचे नीचे मत जा, नीचे मत जा, ऊपर जा। चारों साइड से तो ओ my God, ऊपर ऊपर देखो, ऊपर कितने सारे ज़ॉम्बीज ऑलरेडी भर रहे और आ ही रहे और ऊपर चढ़ भी रहे। ये गलत बात है। मैं खोल देता हूँ, देखते क्या होता है। Okay are you ready? 3। अरे ये क्या बंदा है, ये तो ऊपर से चढ़ के आ गया। मैंने फेंस क्यों लगाया था फिर? अरे नहीं नहीं, ये तो मेरे पास आ रहा है।
कुछ ज्यादा ही पावरफुल हो गया। अरे
ये कहां से आ गया?
अरे zombie अपने पास आ रहा है, अपने पास आते जा रहे हैं ये तो।
पर मैंने तो वहां पे फेंस लगाई, ये कहां से उड़ के आ गया? रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ।
इसको मार, इसको मार जल्दी।
ये मेरा गेम काफी लैग हो रहा है। इतने सारे जन आ गए कि मेरा लैग हो रहा है। नहीं नहीं भाई, बच गया बच गया। मुझे गोल्डन एप्पल खा लेना चाहिए। पहले मैं गोल्डन एप्पल खा लेता हूँ। मेरा गेम इतना लैग हो रहा है कि मुझे पता भी नहीं चल रहा है कि मैंने एक गोल्डन एप्पल खाया भी है या नहीं। एक काम कर देते हैं, ये खोल देते हैं, देखते क्या होता है। वो नीचे नीचे देखो कितने ज़ॉम्बीज आ गए टावर के पास, और वही ज़ॉम्बीज ऊपर भी आ रहे हैं। भाई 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 ये देख,
नो, सारा zombie से भर चुका है इलाका।
ये पूरा टावर zombie से भर चुका है और वही zombie ऊपर, शायद ऊपर आने के लिए भी उन्हें जगह नहीं बची होगी। वो बेचारा विलेजर्स को मैंने वैसे पैक करके आ गया। वो बेचारा विलेजर नीचे से ऊपर तो नहीं आ रहे ना स्टेयर से, मुझे डर लग रहा था।
नहीं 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 नहीं।
एक काम करता हूँ, मैं ये खोल देता हूँ। Are you ready? 3 2 1 click हो जा।
3 2 1 गो।
अरे ये इतना हैंग हो गया कि क्लिक, हाँ हो गया हो गया हो गया हो गया भाई।
अरे
अरे रे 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 क्या हो रहा है? वो दोनों ऊपर से आ रहे हैं, मतलब ये यहाँ पे गिरेंगे। देखो अंदर सीधा जा रहे हैं, अंदर गिरने के लिए सीधा अंदर जा रहे हैं, सब जन अंदर जा रहे हैं। नहीं ये कहां से जा रहा है? अरे नहीं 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 नहीं, एक मिनट एक मिनट एक मिनट, ये प्लान नहीं था, ये प्लान नहीं था।
कहाँ से
नीचे गिराओ नीचे गिराओ, गिर रहे ना नीचे, वो गिर रहे गिर रहे गिर रहे गिर रहे गिर रहे गिर रहे। भाई ये गलत चीज है। ये इतने होशियार कब से हो गए ज़ॉम्बीज़? लेकिन हमें बस ये लास्ट दिन है जिसे सरवाइव करना है। लास्ट दिन है, अगर हम लोग वापस घर पे जा पाए तो हम लोग सरवाइव हो जाएंगे, पर इनके बीच में से हमें होके घर पे जाना है। ये गए हम लोग। चलो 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 चलो, भागो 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 भागो,
अपने बेस के इधर भागते हैं, चलो जल्दी।
जल्दी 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 जल्दी। ग्रैपलर कहाँ है मेरा? जल्दी। ये आ गया, आ गया, मैं आ गया। अब सेफ है हम लोग, अब थोड़ा सेफ है।
चलो अभी।
सो गाइस अभी zombie काफी सारे कम हो चुके हैं, तो मैं सोच रहा हूँ कि वापस से ऊपर चले जाए। ये तो आते ही रहेंगे, पहले काम करते हैं, इन्हें यहाँ बुला लेते हैं और हमारे बेस पे वापस से चले जाते हैं, ऊपर वाले बेस पे चले जाते हैं। सो गाइस ये देखो वहाँ पे ऑलमोस्ट सन ऊपर आने वाला और मेरी लास्ट नाइट खत्म होने वाली है इस दुनिया की। बस बस जल्दी से सन ऊपर आ जाए, मुझे कैसे भी करके बस ये लास्ट थोड़े से बचे, इन्हें मारना है। आ रहा है और थोड़ा टाइम लगेगा हमें, थोड़ा सा और इन्हें हम लोग को भगाना पड़ेगा। ये बहुत सारे तो नहीं है लेकिन फिर भी बहुत है, मुझे मार सकते काफ़ी इजीली। काफ़ी सारे जन आ रहे हैं। ये अचानक से इनकी साइज कैसे बढ़ गई? नहीं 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 नहीं, पड़ गई मुझे, पड़ गई पड़ गई पड़ गई पड़ गई। अचानक से इनकी साइज बढ़ गई, पहले इतने नहीं थे ये लोग।
ओ नो।
थोड़ा सा और टाइम हमें चाहिए, थोड़ा सा। एक काम करते हैं हम लोग इन्हें ना ऊपर लेके जाते हैं और इस टावर से गिरा देते हैं।
चलो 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 आ जाओ, कम ऑन, हमें ऊपर जाना पड़ेगा बस जल्दी से। मैं गोल्डन एप्पल खा लेता हूँ। लास्ट के कुछ जने इन्हें हम अंदर गिरा देंगे तो हमें हमारे सारे क्वेश्चंस के आंसर मिल जाएंगे। बस लास्ट कुछ आवर्स, जल्दी जल्दी जल्दी। नहीं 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 नहीं, मुझे लगने लगा है। और हम लोग आ गए ऑलमोस्ट ऊपर। गाइस सुबह होने वाली है, लेकिन ये मार रहे हैं मुझे। एक काम करता हूँ, नहीं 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 नहीं।